हरियाणा में सरकार बनाने की उम्मीद लगाए बैठी कांग्रेस पार्टी की हार और 10 साल बाद भी सत्ता से दूर रहने पर कई तरह की सियासी चर्चाएं हो रही हैं। इस बीच केंद्रीय रेल राज्य मंत्री ravneet singh bittu ने भी कांग्रेस पार्टी पर तंज कसा। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा, डायनासोर वापस आ सकते हैं लेकिन कांग्रेस पार्टी बिल्कुल नहीं आ सकती। उन्होंने अपने सोशल मीडिया एक्स हैंडल पर भी इसको लेकर पोस्ट किया है। ravneet singh bittu खुद पहले कांग्रेस में रहे हैं। इस साल लोकसभा चुनाव से पहले उन्होंने कांग्रेस पार्टी से अलग होकर बीजेपी में शामिल हो गए थे। बीजेपी ने उन्हें लोकसभा चुनाव में टिकट भी दिया था, हालांकि वह हार गए। इसके बावजूद उन्हें मंत्री बनाया गया। हाल ही में वह राज्यसभा सदस्य बने। ravneet singh bittu ने कहा कि कांग्रेस पार्टी अब कभी सत्ता में नहीं आएगी। उन्होंने कुछ दिन पहले अमेरिका में सिखों की पगड़ी को लेकर राहुल गांधी के बयानों की तीखी निंदा भी की थी। रवनीत सिंह ने दूसरों को नसीहत देने पर भी कांग्रेस पार्टी को आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी को अपने अंदर ही नसीहत देनी चाहिए, उन्हें अपने नेता राहुल गांधी के बयानों को देखना चाहिए। बिट्टू ने कहा, राहुल गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी सत्ता में नहीं आ पाएगी। हरियाणा में इस बार भी बीजेपी तीसरी बार सत्ता में आई। पार्टी को विधानसभा में 90 में से 48 सीटों पर सफलता मिली। कांग्रेस पार्टी को केवल 35 सीटें ही मिली। बीजेपी इस बार पूर्ण बहुमत से अपनी सरकार बनाएगी। नायब सिंह सैनी के नेतृत्व में पार्टी को मिली यह सफलता दूसरे राज्यों के लिए भी जीत का रास्ता बनेगी। वहीं हरियाणा विधानसभा चुनाव के नतीजे सामने आने के बाद इन नतीजों को पूरी तरीके से विपक्षी पार्टी के नेता झुठलाते नजर आ रहे हैं। तो वहीं कांग्रेस पार्टी के कई बड़े नेताओं का बयान सामने आया, जिसमें उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि चुनाव आयोग ने बीजेपी के साथ मिलकर एक बड़ी साजिश की है। चुनावी नतीजों के दिन भी कांग्रेस पार्टी सीधे तौर पर यह कह रही है कि आंकड़े जिस तरीके से सामने आए हैं उससे हम सहमत नहीं हैं, क्योंकि रुझानों में जिस तरीके की स्थिति कांग्रेस की दिख रही थी उसे देखकर ये कहा जा रहा था कि कांग्रेस अकेले अपने दम पर बहुमत से सरकार बनाएगी। हालांकि हरियाणा में कांग्रेस के खराब प्रदर्शन के बाद माना जा रहा है कि अन्य कई राज्यों में भी क्या पार्टी की यही हालत रहेगी, लेकिन अब पार्टी क्या बड़े फैसले लेगी और क्या पार्टी में इस हार को लेकर अगर चिंतन की जाती है तो क्या आगे के चुनावों को लेकर पार्टी और मजबूत होती नजर आएगी।